एक संकी किंग जिसने अपनी हवस को कम्प्रेट करने के लिए अपने ही राज जमें से 10,000 लड़कियों को किड्नैप कर लिया था आज के हमारी मूवी तरेजररस ये 2015 की कोरियन मूवी है इस मूवी में हम जो चीजे देखते हैं आप इस पर पिलियू नहीं कर पाओगे पर एक्चुल में ये सब हुआ था वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अगर आपको वीडियू अच्छा रागता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा कमेंड भी करतीजे जिसे चानल को बहुत सपोर्ट मिलता है बिना किसी देरी के मूवी को एक्स्पेन करना स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और किंग के हमें दो इम दिखाय जाते है संजे और साहूं संजे यह साहूं का बेटा है एक बुड़े औरत के पास आय हुए थे उसे ओख लेकर जाते है किंग के पास भोज़ कर उन्होंने किंग को बताया कि आपके मदर के क्लॉस थे उन्हें मारने से पहले यह यही पहन रही थी किंग को बताते हैं कि आपके मदर का मर्डर किया गया था किंग का नाम यह उसान है यह उसान यह बहुत संकी किंग है यह अब बदले की आग में भड़क रहा था इन दोनों से पोछता है जैसा कर कोन सकता है ये दोनों इन से कहते हैं कि आपके दर्वार में बहुत सारे यसे लोग है जो आपके खिलाफ हैं अब इसके बाद सब लोग को king मारने लग जाता है जिन लोगों पर भी उसे शक था इन सब को उसने मार डाना संग जे और साहोंग इन्होंने किंग की आखे खुली थी इसलिए उन्हें प्रमोशन दिया गया अब किंग का बदला पुरा हो चुका है इसके बाद हम देखते हैं दो लड़कियों का इंटिमेट होने का ड्रॉइंग किंग बना रहा था उसकी खुद की ड्रॉइंग उसे ज़्यादा अच्छी नहीं लगी यहाँ पर संग भी था तो संग ने कहा कि मैं अपने नाम पर इसे साइन कर लेता हूँ जिसका आपका नाम बदनाम नहीं होगा संग जब अपने चेमबर्स में जाता है तो बहुत सारे लड़कियों को उसने बुलाया हुआ है दो लड़कियों की किंग gen जिस पोजीशन में पेंटिंग मनवाई थी उसी पोजीशन में इन सब को इंटिमेट होने के लिए कहता है यहाँ पर संग को बताय जाता है कि पैलेस में और एक नहीं लड़की आई हुई है इसका नाम CEO होता है CEO संग से आकर कहती है कि मुझे पता है कि कोई भी नहीं लड़की आती है तो आप उससे देखना चाहते हो संग एक्चुल में एक पर्टिकुलर लड़की को ढूना जाता है जो उसे मिल नहीं रही सियो को देखता है और समझ जाता है कि ये वो नहीं है सियो बहुत एक confident है कि वो उसे रिजा सकती है संग फिर उसके साथ एक game खेलता है बहुत सारे दारू के pot उसने लाए हुए है वो गहता है हर एक pot में finish करूँगा जब मैं finish करूँगा तो मैं तुम्हें तुम्हारा एक article निकाल कर नीचे रखना है संग दारू पिता गया और सियो न्यूड होती गए उसे नहीं लगा था कि संग इतनी सारी पीप आएगा पर लास्ट तब वो पिता गया और सियो को पुरा न्यूड होना था इसके लिए वो मना कर दिया संग इस पर बहुत चिट जाता है सियो के सर पर ही वो अल्कॉल डाल देता है संग के जब फादर वहा है तो उन्होंने पूछा कि तुम ये सब क्या कर रहे हो वो संग को डाट रहे थे पर संग गहता है कि क्या आपको पता नहीं मेरा ट्रांसपर हो चुका है उसे बुरा लग रहा था इसी वज़े से ये सब वो कर रहा था एक्चुल में अब किंग अपनी सब जिम्यदारिया छोड़ कर पूरे किंगडम में खुमने वाला है ऐसा करते वक्त जो भी लड़की उसे पसंद आती है उसके साथ वो इंटिमेट हो जाता है एक दिन किंग को लगा कि उसके साथी पर वो जादा ट्रस नहीं कर सकता उसने डिसाइड किया कि उससे वो रेस करेगा किंग ने कहा अगर में रेस जीत कया तो मैं तुम्हें मार डालूँगा जो तुम जीत कये तो तुम्हारे लाइस पेर हो जाएगी ये रेस उन्होंने स्टार्ट की पर इस रेस में किंग अपने घोडों से नीचे गिर गया वहाँ कुछ बर्ड्स थे जिनसे वो डर गया था उसने फिर ओडर दिया कि इस किंगडम के सब बर्ड्स को मार दिया जाए बहुत सारी घटिया चीज़े प्रिंस ने की है तो इसी वज़े से वो डिस्टब हो चुका था उसे अब नीन भी नहीं आ रही थी उसे कमफर्ड करने वाली सिर्फ उसके एक कंक्युबाइन थी जिसका नाम था नौक्सू किंग अब रियलाइस करता है कि मरने से पहले उसका कोई बेटा हो इसके लिए वो संग को एक ओर्डर देता है वो गहता है पूरे किंडम में तुम जाओ जो भी लड़की तुमें दीखे उन सब को तुम उठा लेना एक बड़ा सा ओर्डर उसने जारी खिया था रात में हम देखते हैं कि संग अपने एक फ्रेंड के साथ था ये संग का फ्रेंड भी किंग के लिए काम करता है और इसका नाम था पार्क पार्क संग से गहता है किया तुम राजा के लिए अब ये सब काम करोगे संग इस पर हर्ट हो गया वो पाक से गहता है तुमारी सिस्टर के साथ किंग इंटिमेट हुआ था जिस आदमी ने तुमारी सिस्टर का रेप किया उसके लिए जुकने में तुम्हें कैसा लगता है इसके बाद नेकसी में हम देखते हैं गिंग की जो कंक्यूबाइन है जिसका नामे नोक्सू ये अपने खुद के लिए पावर जाती है अब पूरे किंगड़म में प्लान बनाए जाता है इसके बाद जैसा किंग का ओरडर है वैसा हिस्सिंग करता है हर जगह से जाकर सब लेड़कया उठा कर लाता है अब पूरे kingdom में बहुत ही ज़ादा अक्रोश है इनके पास अब बहुत सारे लड़कियों की list आ चुकी थी संग के father एक lord को hit करते थे, उन्हें संग को कहा कि उसकी लड़किया भी तुम उठा कर ले आओ जब संग वहाँ पोच्चता है तो यह lord गिड़ीड आता है प्लीज मेरी लड़कियों को मत ले कर जाओ पर संग मानने नहीं वाला अपने आदमियों को भेज कर उसके लड़कियों को ले जाने वाला है इससे बहले lunch करने के लिए एक जगा पर वो आता है जैसे कि हमें पता है कि किंग पर सब लोग जादा ही चिड़े हुए है जब वो संग को देखते है तो उन्हें पता है कि संग किंग के लिए काम करता है lunch करते हैं संग इन सब बातों को सुनता है इस town में जब वो था तब उसे एक sword fight करने वाली लड़की दिखी इसका नाम था Dan He Dan He हमारी और एक main character है उसने Dan He को देखा वार देखते वक्त थे अपने बच्पन की प्यार की उसे याद आ गए Dan He बहुत ही beautiful थी जैसे कि मैं पता है कि लोग संग को या hate कर रहे है जब संग अकेला स्टीट से जा रहा था तो इन लोगों ने उसे घेर लिया यह उसे मार रहे थे और मार ही डालने वाले थे तो भी Dan He उसे आकर बचा लेती है इस fight में संग भेहोश हो गया था तो Dan He उसे घर लेकर आई जब संग होश में आता है तो Dan He से बुचता है इतना अच्छा sword dance यह तुमने कहा शिका Dan He कहती है कि मैं एक बुचर हूँ मेरा काम करते करते ही मुझे सब moves आने लग गये वो संग से कहती है कि मुझे भी अपने साथ लेकर चलो वो king के लिए serve करना चाहती है उसके father पर बड़े से depth है जो चुकाना चाहती है संग इसके लिए मानता नहीं क्योंकि Dan He एक बुचर है वो किसी बुचर को king को serve नहीं कर सकता इसके बाद next day हम देखते है Lord के बेटी को जब संग लेने के लिए गया तो वहाँ Dan He थी actual में Dan He के father ने Lord से पैसे लिए होए थे ये वैसे वह सूलने के लिए Lord ने अपनी बेटी की जगा Dan He को डाल दिया संग ये सब देखता है पर इस बार इसे इग्नोर कर डालता है जब संग Dan He को अपने साथ लेकर आया तो एक रात संग के ही आदमी Dan He को जबरदिस्ति कर रहे थे संग ने उनसे Dan He को बचा लिया जब संग के फादर को Dan He के बारे में पता चला तो संग से कह रहे थे कि इसे हम किंग के बास नहीं भेश सकते संग अपने फादर को समझाता है कि किंग को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चलेगा जब पुरे किंगडम की लड़किया किंग के सामने लाई के तो किंग बहुत दिखुश हो गया इन सब लड़कियों की अब ट्रेनिंग होने वाली है इस सब ट्रेनिंग के लिए इन सब लड़कियों को वो स्कॉलर्स के चेंबर्स में लेकर आता है ये सब स्कॉलर्स सद्यों से बहुत ज़्यादा स्टड़ी करते हैं सही से हिस्ट्री मेंटेन करते हैं अब इनके चेंबर्स में इन सब लड़कियों को रखा जा रहा है तो ये बहुत ज़्यादा छेट जाते हैं संग के राइवल पाक के पास जाकर कींग की सब कंप्लेंट करते हैं अभी तो एक कींग को कुछ भी नहीं कर सकते पर जब सही टाइम आएगा तब इस्ट्राइक करेंगे इसके बाद हम देखते हैं कि सब लड़कियों को ट्रेनिंग दी जाती है कींग को किस तरीके से रिजाना है क्या करना है जिंसे इनकी एक्टिविटी मोस्ट प्लेजरेबल हो एक दिन कींग के सामने इन सब की टेस्ट ली जा रही थी इनके सामने बहुत सारा खाना रखा हुआ था इन सब को कुछ चूज करना था इसके बारे में उन्होंने उसे क्यो पिक किया इसके बारे में explanation देना था इसमें CEO और Dan hee भी है CEO जब food juice करती है तो बहुत ही sexual food है King जब CEO को देखता है तो उससे वो बहुत अच्छी लगती है इसके बाद Dan hee का चांस आता है Sung ने Dan hee को already पता हुआ है King थोड़ा सा poetic है अगर अपनी poetry से तुम उसी रिजाओगी तुमारा वो दिवाना बन जाएगा Sung को King का फेवरेट food भी पता है जो Dan hee को बता देता है और Dan hee वो ही food juice करती है King इससे impressed हो जाता है King उससे पुछता है तुमने यही food क्यों juice किया Dan hee कहती है इसे खाना बहुत ही sorrowful था यहाँ एक कविता करती है जिससे King के आखों में आसु आ गए इस situation से हम देख सकते है किसी ओ और Dan hee यह दोनों King के फेवरेट बन जुके है actual में Sung हमेशा Dan hee को King को रिजाने के लिए training देता है एक रात यही चल रहा था तो Dan hee को dance करने के लिए कहता है यह sword dance जब Dan hee करती है तब Sung realize करता है बच्पन में ओ जिससे प्यार करता था यह Dan hee ही है यह दोनों एक दूसरे को like करते थे पर Sung के फादर ने उन दोनों को जुदा कर दिया क्योंकि Dan hee के फादर एक ट्रिटर थे यानि के फादर को मार डाला गया था उसके बाद वो गायफ हो गए Sung अब realize करता है यह Dan hee ही उसका बच्पन का प्यार है इसके बाद हम देखते हैं किंके साथ intimate होने से पहले इन सब लड़कियों को एक इम को इम्प्रेस करना पड़ेगा जब सियो इम को इम्प्रेस करने के लिए जाती है तो अपना व्यू देखकर उसे इम्प्रेस कर डालती है जब Dan hee का चांस आया तो यह इम उसे disrespectful बात कर रहा था Dan hee ने कुछ pressure point दवा है इसकी वज़े से उस इम को dysfunction हो गया इस पर वो बहुत इचीर जाता है तो Dan hee कहती है किंग कभी भी इस तरह से मुझसे बात नहीं करेगा यह इम उसे मारने वाला था पर संग ने Dan hee को बचा लिया इसके बाद हम देखते है कि Dan hee को संग लड़ाई करने के लिए भी train कर रहा था डैनी संग से पूछती है कि तुम मुझे train क्यों कर रहे हो क्या इसकी पीछे तुमारा और कोई reason है उसे पता है कि संग उसे like करता है वो उसे पूछती है तुमारी feelings की वज़े से तुम मुझे कींग को नहीं दिना जाते है यह सिन यहीं कतम हता है और नेक सिन में हम संग के फादर को एक इम से बात करते हुए देख सकते है इस इम को पता जल चुका है डैनी एक भूचर की बेटी है अब राप में जो भी सब लड़ किया टेस्ट में पास होकर आगे गई है यह सब किंग के लिए डांस कर रही थी इस डांस में डैनी भी किंग के लिए एक स्पेशल डांस करती है अपने फादर को मारने के लिए किंग से बदला लेना चाहती है उसके हाथ में स्वार्ट था जाकर वो किंग को मारने वाली थी तब ही उस पर एक एरो चल गया संग ने इस arrow को notice किया और डैन ही को बचा लेता है वो खुद थोड़ा सा hurt हो गया था actual में ये arrow चला कर डैन ही को मार डालने का order संग के father ने दिया था वो नहीं चाहते किंग की डैन ही की वज़े से बदनामी हो संग को इसके बारे में पता चल जाता है जब दोनों इस पर बात करते हैं तो father संग पर बहुत ही चिड़े हुए है उसे डाटते है क्योंकि डैन ही को favor करते है संग कहता है कि king मेरे सामने कुछ भी नहीं है वो king को overthrow करना चाहता है उसके father इसके लिए उसे मना करते है तो संग कहता है कि आप हर पार king को ही favor करते आ रहे हो संग की mother को father ने king को offer कर दिया था इसी वज़े से उसकी mother ने poison भी कर खुद कुशी कर ली थी संग king से बदला लेने वाला है रात में संग डैन ही से मिलने के लिए आया उसे कहता है तुम king को मारना क्यों चाहती हो डैन ही अब confess करती है अब उने father का वो बदला लेना चाहती है डैन ही माने की नहीं तो संग कहता है मेरी power में तुम्हें रोकने के लिए मैं कुछ भी करूँगा तुम्हें king को मैं मारने नहीं दे सकता सं डैन ही से पैर करता है तो वो हर्ट हो जाए ये वो नहीं चाहता king पर हमला हुआ तो जो भी suspected लोग थे इन सब को बंदी बनाया गया अब सब लोग को सबक सिखाने के लिए उनकी wife को arrow दिया जाता है अपने खुद के husband पर ही arrow चलाने के लिए king इन wife को मजबूर करता है एक wife अपने husband को बचाने के लिए king से कहती है कि मैं आप के लिए कुछ भी कर सकती हूँ king उसके साथ intimate होता है पर फिर भी उसके husband को मार डालता है wife जब ये देखती है तो खुद suicide कर लेती है ये जो भी सब हुआ तो king इससे बहुत disturb हो गया था Danny को उल्टा सिदाना करे इसलिए संग उसे इस competition से बाहर निकाल देता है Danny की comparison में सिर्फ CEO है तो उसे भी निकाल दिया गया था इसके बाद CEO फिर एक बड़े im के पास गई उसने इस im को convince किया कि उसे फिर से इस competition में डाल दिया जाए जब king को Danny और CEO के बार में बताया जाता है तो king चाहता है कि इन दोनों में एक final competition हो इसमें से कौन based है ये फिर डिसाइड हो जाएगा king के अब ये direct order है तो संग इसके लिए कुछ कर भी नहीं सकता उसके पास अब एक ही अच्छा option है कि Danny को ट्रेन करेगा राद में और Danny को अपने पास बुलाता है उसे पुरा nude करकर उसकी acupuncture therapy करता है संग गहता है कि अगर तुम्हीं जीतना है तुम्हारे पूरे senses तुम्हारे control में होने चाहिए यहाँ पर जब बात करते है तो संग Danny को अपना बनाना चाहता है Danny मर जाएगे पर संग को accept नहीं करेगे एक्च्छल में संग के फादर ने ही Danny के फादर को मार डाला था इसलिए उस पर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा है इसके बाद हम देखते है कि CEO और Danny की बीच में आज रात final competition होने वाला है King इन दोनों को एक दूसरी के साथ ही intimate होने के लिए कहता है जैसे कि हमें पता है कि हमेशा ओपेंटिंग बनाता है तो इस बार इन दोनों के ओपेंटिंग बना रहा था King ने यहाँ एक शाथ रखिये वो कहता है कि जो firstly finish होगा उसका beautiful सर काट कर मैं winner को दूँगा इसके बाद Danny और CEO एक दूसरी के साथ intimate होते है और CEO इसमें हार जाती है King अब CEO को मारने वाला था पर Danny ने CEO को बचा लिया वो King से कहती है कि तुम मुझे इसका beautiful head देने वाले थे अगर वो मर गए तो यह beautiful नहीं रहेगी है King इस पर impressed होता है वो CEO की life spare करता है कहता है कि अब CEO हमेशा तुमारे लिए एक servant होकर रहेगी जैसे कि अब हम देख सकते है Danny जीच चुकी है तो वो ही King को अब उसका बेटा देगी है संग Danny से प्यार करता है तो नहीं चाहता क्यों King की बन जाए Next day संग King के पास गया उसने उसे request की इबलीज Danny को तुम जाने दो King समझ गया कि संग उसे प्यार करता है उसे इस बात से बहुत दुख हुआ एक King पागर है पर हमेशा उसे उसकी कलतिया रियलाइस होती है संग का अच्छा फ्रेंड है तो उसे हट नहीं कर सकता वो रोने लग जाता है तो गयता है कि मैं बहुत ही बुरा हूँ प्लीज मुझे तलवार लेकर मार डालो बहुत इमोशनल हो गया था और रोने लग गया था तो उसके पास उसकी कंक्यूबाइन नौक्षू आई उसे कुछ भी गलत करने से नौक्षू ने बचा लिया संग फिर अपने आदमियों को ओर्डर देता है डैनी को जल्दी से इस पैलेस से बहार ली कर जाओ ये वही रात है जब डैनी कींग के साथ इंटिमेट होने वाली है संग पैलेस तक पोछने का बहुत ट्राय करता है पर वो लेट हो चुका है डैनी कींग के पास पोछती है और इससे इंटिमेट होने लग जाती है डैनी ने किंग को एक रिडल पूछा जो किंग सौल कर रहा था इसमें किंग बीजी था तब एक किंग के बेड़ के पास जो चाखो था डैनी ही ने निकाल लिया वो किंग को मार नहीं वाली थी तब इस संग के फादर ने उसे रोक लिया डैनी की सब हिस्ट्री निकलवाई जाती है, वो अपने फादर की तरह एक बूचर के साथ रह रही थी, इन बूचर को बुलवाय जाता है और उन्हें वो मार डालते हैं, डैनी के सामने उसके फादर की स्कल्ड भी लाकर फोर दी जाती है, किंग को संग और उसके फादर पर आपके खिलाफ है, कि सही नहीं था, संग और उसके फादर गिड़ी डाने लगते हैं, किंग से कहते हैं, कि आप जो भी कहोगे, वो हम करने के लिए रेडी हैं, किंग फिर संग को एक पेन और इंग देता है, क्याता है, कि डैनी के बलड से इस इंग को तुम भर कर आओ, सं जोक उसने कहा, कि डैनी अभी भी जिन्दा है, मैंने उस पर इस तरह से वार किये थे, कि वो मरे ना, पर वो बहुत ज़ादा इंजोर्ट है, सिव फिर डैनी को पहले से बहार ले जाकर उसका इलाज करवा दिया, अब सब चीज़ें नॉर्मल हो चुकी थी, संग ने फिर स किंग को ओत्रो करना है, तो एक साथ काम करना ही पड़ेगा, उसने फिर एक रात किंग को आइसोलेट कर दिया, किंग बहुत ही ड्रंक था, तो संग के साथ हैंग आउट कर रहा था, संग किंग को एक आइसोलेटर चेंबर में लेकर गया, उसे वहाब बन करने वाला था, कि भी इस बात से एगरी करता है, वो किंग को बन करकर चला गया और उस पर उसने पिक्स छोड़ दिया, पाक के आदमी जब पैलेस पर हमला करते हैं, तो पैलेस के सब लोग भी पाक के साइड में हो जाते हैं, इसके पैललल में हम देखते हैं, डैन ही भी अब ठीक हो चुकी थी वो डैन ही पैलेस में आकर किंग को मार डालने वाली थी, जैसे कि हमें पता है कि संग अपने आपको भी दोशी मानता है, उसने किंग का मास पहन लिया था, जब डैन ही किंग को मारने के लिए तो उसे जादा वो रेजिस्ट कर नहीं रहा था, बात में डैन ही को पता चल ग दैनी कहती है कि तुम्हारे मर जाने से तुम्हें कोई भी सजा नहीं मिलीगी तुम्हें जिन्दा रहे कर अपनी गल्तिया सुधार नहीं चाहिए यह जब दोनों बात करे थे तो संग के फादर भी वहा आ गये फादर संग से पुछते है कि तुम किंग के चेंबर में क्या कर वो इसके लिए सही नहीं है, फादर उसे कहते है कि डैन ही की वज़े से तुम ये सब कह रहे हो, गदरो मर जाएगी तो सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, वो डैन ही को मारने के लिए जा रहे थे, तो संग अपने आपको स्वार्ड से इंजोर कर लेता है, फादर अभी भी नह मानते हैं, और डैन ही को मारने वाले थे, तभी पाक ने आकर डैन ही को बचा लिया, पाक संग का वही राइवल है, जिसने इस पैलेस को लेने में उसकी मदद की है, संग अब मरने वाला है, तो पाक उससे उसकी लास्ट वीज़ पूछता है, संग कहता है कि डैन ही को पावर चली गई थी उसके बाद उसे बैंड कर दिया गया यह जो सब स्टोरी थी यह हमें सीओ बता रही थी मुवी के लास्ट में हम देखते हैं कि एक आदमी स्वाट डांस कर रहा है जब इसका मास्क उतरता है तब यह संग ही है यानि कि संग ने खुदकुशी करने की कोश इसी तरीके से इस मुवी की हैपी एंडिंग हो जाती है अगर आप को वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुवी तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेन डूरिशन आइक़ोन दबाने में मत भूलिएगा फिर